देश के महान सपूत डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी का जीवन, विद्या, वित्र और विकास इन तीन मुल्भुत चिंतन से जुड़ी धाराओं का संगम था। डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी कहां करते थे, कोई पी राष्ट सिर्फ अपनी उर्जा से ही सुरक्षित रह सकता है। उनका विजन आज भी करोलों लोगों को प्रेणा दे रहा है। शिक्षा से जुड़े छेत्र के लिए महिला सजक्ति करण के लिए देश की परमाणू नीती को दिशा देने के लिए उन्होंने जो कारिय किया, जो विचार रखे वो उस दोर की सोच से भी बहुत आगे के थी। देश के विकास में जन भागिदारी का महत्व समझते विए उन्होंने जो रास्ते सुझाए वो आज भी उतने ही महत्वपूर है। आज अगर कलकत्ता और पस्षिम बंगाल भारत के अभीन अंग है, इसका यस किसी भी एक व्यक्ति को अगर देना है, तो आँख मूंद कर स्यामाप्रसाद मुखर जी को देना है। डॉक्टर शामाप्रसाद मुखर जी के लिए जो सबसे महत्वपूर बात थी, वह थी भारत की अखनता और एकता। और इसी के लिए 52 साल की कम और उम्रों में ही उन्होंने अपनी जान भी गावानी पड़ी। आईए, हम हमेशा डॉक्टर शामाप्रसाद मुखर जी के एकता के संदेश को याद रखे, सद्भाव और भाईचारे की भावना के साथ भारत की प्रगति के लिए जी जान से जुटे रहे।